किस्से अकबर बीरबल के।
अचार, दही और मिठाई। एक दिन बीरबल दरबार से कुछ जल्दी चला गया। उस दिन कुछ ऐसे मुद्दों पर चर्चा चल रही थी कि अकबर को बीरबल की कमी खली, मगर बीरबल का तो कहीं पता ही नहीं था। दूसरे दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, कल दरबार से अचानक कहाँ चले गए थे बीरबल? जहाँ पना मेरे एक संबंधी के बच्चे का अन्न प्राशन था। उसी अवसर पर आयोजित भोज में मुझे सपरिवार जाना था, जिसके कारण मैं दरबार से चला गया था। क्षमा करें, आप दरबार की चर्चा में मसरूफ थे, इसलिए बीच में खलल डालना उचित नहीं समझा और बिना पूछे ही चला गया, बीरबल ने उत्तर दिया। कोई बात नहीं, सपरिवार दावत का मज़ा तो तुमने लिया ना? क्या क्या खाकर आए दावत में? अकबर ने चुटकी लेते हुए बीरबल से पूछा। बीरबल ने बताना शुरू किया, खीर, पूड़ी, परमल की सब्ज़ी। अभी वो कुछ और व्यंजनों के नाम बताता कि अकबर का ध्यान किसी अन्य दरबारी की ओर चला गया और वे उस दरबारी को कुछ ज़रूरी बातें समझाने लग गए। बीरबल की बात अधूरी रह गई। उसके बाद कई दिनों तक जब भी दरबार लगा, तब अकबर शासन कार्य में ही व्यस्त रहे। शासन संबंधी ज़रूरी कार्यों का दौर समाप्त हो जाने के बाद एक दिन अचानक अकबर की नज़र बीरबल पर पड़ी और उन्होंने बीरबल से पूछा, हाँ तो बीरबल, और क्या? बीरबल समझ गया कि अकबर उसे दावत में परोसी गई चीज़ों के नाम पूछ रहे हैं। उसने तपाक से कहा, और क्या जहाँ पना वही, अचार, दही और मिठाई? बीरबल की स्मरण शक्ति और सूझ भरी बातें सुनकर अकबर कायल हो गए और तुरंत अपने गले से मोतियों की एक माला उतारकर बीरबल के गले में डाल दी। दरबारी समझ नहीं पाए कि ये पुरस्कार बीरबल को आखिर बादशाह ने क्यों दिया। उनमें से कुछ को लगा कि अचार, दही और मिठाई बादशाह को पसंद है, इसलिए उनका नाम सुनकर वे खुश हो गए हैं और बीरबल को पुरस्कृत कर रहे हैं। उन्होंने सोचा कि इन चीज़ों का नाम सुनकर जब बादशाह इस तरह खुश होते हैं कि गले से मोतियों की माला निकाल कर दे देते हैं, तो इन चीज़ों की भेंट दिए जाने पर तो भेंट देने वाले को मालामाल ही कर देंगे। फिर क्या था, दूसरे दिन ही कई दरबारी अकबर के पास अचार, दही और मिठाइयाँ मर्तबानों में भरकर ले आए और उन्हें भेंट स्वरूप देने लगे। अकबर को कुछ समझ में नहीं आया तो उन्होंने भेंट लाने वाले दरबारियों से पूछा, अरे ये सब क्या है? दरबारियों ने उत्तर दिया, अचार, दही और मिठाई। अकबर को समझते देर नहीं लगी कि दरबारी पुरस्कार पाने की लालसा में बीरबल की भोंडी नकल कर रहे हैं। उन्होंने तुरंत उन दरबारियों को डांट लगाते हुए कहा कि किसी की नकल करने से अकल नहीं आ जाती, दरबार में रहना है तो अकल से काम करना सीखो। वाचक स्वर Sangya Tandon, arpaa radio dot com की प्रस्तुति।